आप सभी लोग को Pihu's Kitchen में स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ साउथ इंडियन नारियल की चटनी आप लोग के साथ शेयर करने के लिए। नारियल की चटनी खाना तो सभी लोग को अच्छा ही लगता है, तो आपने किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, idli dosa वड़ा हुआ। तो नारियल की चटनी की रेसिपी सिंपल से है, तो आप लोग पूरे वीडियो वॉच करिए और अच्छी लगी तो आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग मत भूलना, आप लोग ज़रूर कर देना। तो चटनी बनाने के लिए देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेंगे नारियल। तो देखिए हमने हरा वाला नारियल लिए हैं। तो यहाँ पर नारियल को हम दो भाग में तोड़ लिए हैं और वाइट वाला भाग इसका हम निकाल देंगे, जो ब्राउन कलर का है हमें इसका अच्छे से हम साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सभी नारियल को यहाँ पर हमने अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो देखिए हमें यहाँ पर इसका ब्राउन पार्ट है जो हमने अच्छे से साफ़ कर कर यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। तो अब हम यहाँ पर ले लेते हैं ग्राइंडर जाल। तो हम जाल में सबसे पहले नारियल को हम डाल देते हैं। हम नारियल के बाद हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं थोड़ी सुन हरी धनिया की पत्ती, डंठल सुधन हम यहाँ पर लिए हैं। साथ में हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं तीखा अनुसार हम यहाँ पर ले रहे हैं हरी मिर्च। तो आपके यहाँ पर चॉइस है जितना आपको तीखा रखना है चटनी को आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो एक साथ में हम यहाँ पर ले लिए हैं एक आधी का टुकड़ा और पाँच छः यहाँ पर लहसुन की कली ले लिए हैं। तो आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आपने लहसुन को इसकी भी कर सकते हैं, बिना लहसुन के भी चटनियाँ बन सकती है। तो यहाँ पर हमने डेढ़ चम्मच ले लिए हैं स्वाद अनुसार नमक और साथ में हम यहाँ पर ले लेते हैं कढ़ी पत्ता पाँच छः है। तो यहाँ पर आप सोच रहे हैं कि इसमें डालकर क्यों पीस रहे हैं, तो यहाँ पर नहीं, चटनी में आप लोग ज़रूर कढ़ी पत्ता डालना। हम तड़का तो देंगे ही, पर इसमें हम पाँच छः कढ़ी पत्ता हम यहाँ पर पीस भी लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम साथ में ले लिए हैं दो टेबल स्पून चना भुना हुआ है, आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। तो अगर आपने चना नहीं डालना है तो यहाँ पर मूंगफली भी डाल सकते हैं। और साथ में हम यहाँ पर ले लिए हैं दो चम्मच पानी और आधा कप हम यहाँ पर दही डालकर हम अपने चटनी को जो है अच्छे से हम स्मूथ पीस कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से चटनी को पीस कर तैयार कर लिए हैं। आप तो यहाँ पर आपने पतला और गाढ़ा चटनी को रख सकते हैं, यहाँ पर आपकी चॉइस है। तो आप यहाँ पर अपने मनपसंद की चटनियाँ बना सकते हैं, पतला और गाढ़ा। तो देखिए हम यहाँ पर दूसरे बाउल में निकाल देते हैं तड़के के लिए। तो देखिए हम यहाँ पर सभी चटनी को निकालने के बाद गैस पर रख दिए हैं तेल गर्म होने के। तो हमारा तेल काफ़ी गर्म हो गया है। तो गर्म होने के बाद हम गैस को कर देंगे बंद, नहीं हमारा जो मसाला से हम तड़का लगाएंगे वो जल जाएगा। तो हम यहाँ पर ले लें एक चम्मच राई, आप यहाँ पर कोई भी राई ले सकते हैं। तो देखिए साथ में हम यहाँ पर ले लें पाँच छः कढ़ी पत्ता और हम यहाँ पर ले लिए चार साबुत अक्खा लाल मिर्च। तो अच्छे से यहाँ पर थोड़ा सुन सुनहरा तक हम यहाँ पर भून लेंगे। फिर इसके बाद चलिए हम अच्छे से यहाँ पर भून लिए हैं। तो अब हम चटनी पर तड़का लगा देते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमने तो यहाँ पर अच्छे से हम मिला लेते हैं। तो देखिए हमारी चटनी बनकर कितनी खुशबूदार और अच्छी बनकर तैयार हो गई है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई कर कर कमेंट करने के लिए आप लोग मत भूलना। तो सभी लोग को नारियल की चटनी पसंद आएगी खाने के लिए, आप लोग किसी भी साथ खा सकते हैं, idli dosa हुआ। तो आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग मत भूलना, आप लोग ज़रूर करना। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।